नमस्कार स्वागत आपके मीनीज इंडिया में मैं आपके साथ हूं संदिप चौहान और आप देख रहे हैं इस समय की सबसे बड़ी खबर जनपत सामली के कांधला नगर में हुआ ब्यापारी के लड़के का अपरहन ग्रामा जहां घर से मंदिर जाते हुए लड़के का अपरहन हो गया जिससे परिवार के लोगों में मच गया हलकम पुलिस को गुमसुदी की तहरीर देते हुए जताई अपरहन की आसन का वही कुछ देर बाद छात्र को पास के बाग में बेहोसी की हालत में बाग के ठेकेदार ने देखा ठेकेदार हाजी अरसत ने बताया कि दो लोग बच्चे को पकड़े हुए थे और मुझे देखकर छोड़कर भाग गए तेके एरीबू मुझे देखकर भाग में बाग मेरे भी रहता है और प्याना हम लेग रहे हैं मैं चोदह पनरा साल से ने के पास भी हूँ तो यह बच्चा मंदिर के लिए गया ता है और मन्दिर में यह जलबी रही बट रह गया को एक बार वाला आया अकबार देने के लिए तो दो लोग आने के बाद में उसके मूंपे पर लूमाल डगा मुझे बिलाएग और मैंने जब बढ़ा तो मुझे देख रहा था कोन है मैं पहुँचा भागा तो मुझे देखके भे भागी दो लड़ के और मैं इसको ले फिर जब यह दसा हुआ था मैंने इसे कैहीं लिगा लाएक तो मैं इसको फेर लेके मैं घर पे आ गए फिर ये परिसान थे उस से दस-पंदरा मिनट पहले इनके बाबाजी भी गए थे वहां मनें पूजा के फोल दिये थे थे तोड़कन को कि अपर धार को अच्छी फिर पापा ऑगे रूंकर आते हैं तो अननों रखा फिर जोनते फिर बोट देर तक हॊए काया काया उन्हुन तो जिस तरीके साथ ही अगटना गटी फिर आप गर के सब पहुंचे यह जो यह हमारे बाक फाले हैं जी तो नहीं आफ़ास ही होईगी जू आए कि कोन है कोन है उसके बाद जिए इन पता चला फिर बें मिलक इननों देखके भाग गए उसके बाद तो इनों ने मुझे देख गा हुअ तो यह अपक और पले हैं नहीं देख हो अब है पूरी गटने कैसे एक सुबह थाने आज़ा पर सूचना पराप कोई थी कि एक बच्चे का अपरान हो गया है इसके संदर में सरपर्थम पेरेंट से बात की गई और इसके बाद में जैसे इमामोके पर जाज चाच तफ्तीश वगरा की गई तो बच्चे के साकुछल बरामद कि यहीं थाने के पास से यह बाग से बरामद हुआ लेकि जब उसे गहनता से बच्चे से पूस्ताच की गई तो मामला ही कुछ और निकला वो जिस बच्च जो इस स्टेंडर्ड में और जहां स्कूल में बच्चा पढ़ रहा है वो अनिच्चू का पढ़ने का और ये बात पूरू में उसे अपने पेरेंट से गई थी वास्तों में वो कहीं हो पढ़ना चाहता था इस गहनता के बाद में मामला यहीं सामने पूतीत हो आज के लिए बस इतना ही संदीप चोहान को दीजे इजाजत देखते रहें केवी निज इंडिया